दोस्तों बदलते समय के साथ बहुत कुछ बदला है और माना यह जाता है कि बदलते समय के साथ जो अपने आपको ढाल ले वही फायदे में रहता है हाली में हमने देखा है कुछ बढ़ते हुए सालों में कि बाहर खाने पिने का प्रचलन बहुत हो गया है प्रचलेण का प्रचलनु बहुत हो गया हूं चोटी सी बात होती है हम दोस्तों से पार्टी मांगे देता हैं चल यार त्ने परसेंन मांक्स आया पॉल डेते हैं आज मैंने कार भाए है चलो मैं तुमें प्रटी थो करता हूं इससे donate couken ऐ súper चोटा सा get together भी बन जाता है, लेकिन कभी आपने सोचा है कि इन सब parties में, चाहे कुछ भी हो, चाहे चोटा मुरता कीर्तन हो, चाहे जगराता हो, पार्टी हो, शादी हो, बर्थडे हो, इन सब चीजों में एक चीज कॉमन होती है, वो ये, कि जब आप guest को बुलाते हैं, तो ज खाने का इंतजाम, कैसा खाना होगा, क्या-क्या खाएंगे, वो चीज डिसाइड करना एक बहुत बड़ी माथा पच्ची होती है, ऐसे में हम caterers को recommend करते हैं, कि भई caterer कर लेते हैं, सारा सरदर्दी उसकी होगी, क्या बनाना है, बस ये बता देंगे, बाकी catering वाला संभाल में जरूर लिखेगा, कि किस तरह के वीडियो आप बिजनस को लेको और देखना चाहेंगे, बिजनस शुरू करने से पहले क्या है जरूरी, अगर आप छोटे स्तर पर, यानि कि अपने घर से ही ये बिजनस शुरू करना चाहते हैं, तो जरूरी है कि आपको बेहतरीन खान बनाना आता हो, और साथ ही घर में चोटी मोटी मदद के लिए आपके पास कोई न कोई हो, ऐसे कुछ लोगों को काम पर रखना होगा, जो अच्छी तरह से खाना बनाने का अनुभव रखते हों, और अपनी जिम्मेदारी को सही ढंक से समझते हों, साथ ही आपको इसके लि बात जो ध्यान में रखने पड़ती है, वो है साथ सफाई, याद रखें कि आप जो खाना भेज रहे हैं, सीधा लोगों की सेहत से जुड़ा है, इसलिए केट्रिंग बिजनस में आरोग्य विभाग लाइसेंस देता है, आपके द्वारा आवेदन दिये जाने के बाद आर पूरी तरह से सुरक्षित हैं, आपका खाना और उसकी पाकिंग हो आकर्शक, एक बहुत ही जानिमानी कहावत है कि जो दिकता है, वो बिकता है, ये कहावत इस बिजनस में बहुत ही माइने रखती है, बहुत ज़रूरी है कि आप खाना अच्छी तरह से पैक करके भीजें, ऐसा ना हो कि खाना अच्छा हो पर पैकिंग की खराबी के कारण सब बिकर जाए, साथी खाने के साथ फेजी गई कटलरी जैसे की चम, मच, कांटा, आधी भी आकर्शक हो, ऐसा करने से आपका आधा काम यो ही पूरा हो जाता है, खाने में पहले खासियत पर ध्यान दे, बि चानेंगे, आपका बिजनस पढ़ने में परिशानी आती रहेगी, कीमत पर ध्यान देना जरूरी, केटरिंग के बिजनस में कॉम्पिटिशन काफी जादा है, इस बात का ध्यान रखें, ऐसे में अगर आप शुरू में ही खाने के दाम जादा रखेंगे, तो आपको कस्ट बनाना है बेहत जरूरी, केटरिंग का बिजनस चोटा हुए या बड़ा, इसमें सबसे एहम बात है, आपके ग्राहक, कोशिश करें, कि आप अपने ग्राहक से अच्छे रिश्टे रखें, ताकि वो आपके व्यापार के बारे में अपनी जान पहचान के और लोगों को भी बताएं और ऐसे करते हुए आपको जादा से जादा बिजनस आफर मिलें, इस बिजनस में मारकेटिंग से भी जादा काम आता है, कि आपके कितने मौजूद गराहक अपने जानने वाले हैं, अपने जानने वाले को आपके बिजनस के बारे में बता रहे हैं, अच्छी मारक ताकि समय पढ़ने पर आपके मौचूदा ग्राहक इन्हें बाकी लोगों तक पहुंचा सकें। इसके अलावा पामफ्लेट्स या अकबार में इश्तिहार दे कर आप अपने बिजनस की जानकारी लोगों तक पहुंचा सकते हैं। मारकेटिंग के लिए आप सोचल मीडिया का सहरा ले सकते हैं। आप जादा पैसा ना भी खर्च करना चाहें तो एक फेस्बुक पेज बना कर अपने हर ओर्डर को पोस्ट करते हुए अपना खुद ही प्रचार कर सकते हैं। साथ काम करने वालों को दे एहमियत। हमेशा ध्यान रखें कि इस बिजनस में आपके साथ काम करने वाले लोग बाकी बिजनस के मुकाबले कहीं ज़ादा एहम हैं। क्योंकि उनी के चलते मारकेट में आप एक खास पहचान बना रहे हैं। और उनके जाने से आपके बिजनेस की ये पहचान जा सकती है इसलिए उनके मालिक नहीं बलकि दोस्त बनने की कोशिश करें बिजनेस बढ़ाने के लिए इन्वेस्टमेंट है जरूरी अगर आप इस बिजनेस को बड़े लेवल पर ले जाना चाहते हैं तो शुरुवाती खर पार्टी के लिए करते हैं ऐसे में कोई भी ग्रहक खाने में देरी होना बरदाश नहीं कर सकता फिर भले ही खाना कितना भी अच्छा क्यों नहों साथी खाने की क्वालिटी इस्तेमाल की जाने वाली सबसियां मसाले आदिका भी अच्छी तरह से ध्यान रखें यही सही मैं आपका काम यही आपकी पेचान है और आपका काम ही आपको और काम भीच कर देता है इसलिए बहुत जरूरी है तो देखा आपने कि कैसे आप catering का business शुरू कर सकते हैं और catering का business ऐसा नहीं है कि एक बार शुरू कर दिया तो दोबारा नहीं चलेगा एक बार आपका खाना पसंद आ गया, एक बार आपका एक social network बन गया तो जाहिर तोर पर आपका catering का business अच्छे से चल सकता है आपके बिजनस का सच्चा साथी